Hello everyone, welcome back to my channel once again. So मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूँ latest codeforces round 836 rated for Div 2 का फर्स्ट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। सो, ये क्वेश्चन काफ़ी इजी है एंड इसके साथ हम लोग इजी क्वेश्चन को फिर भी तोड़ तोड़ के अच्छे ढंग से इसको एक्सप्लेन करेंगे, समझेंगे कि क्वेश्चन में क्या है एंड किस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे, राइट। ठीक है, तो क्वेश्चन को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना। मैं यहाँ पे LeetCode, AtCoder and Codeforces होने वाले कॉन्टेस्ट एंड उसके प्रॉब्लम सेट से बहुत सारे क्वेश्चन के प्रॉब्लम्स की वीडियो आपको मिल जाएंगी यहाँ पे, राइट। ठीक है, तो क्वेश्चन पे मूव करते हैं। यहाँ पे आपको पैलिंड्रोम का पहले तो डेफिनेशन दिया, तो जल्द ही मैं एक वीडियो लाने वाला हूँ जिसमें लाइक इस तरह के जितने भी कॉमन टर्म्स हैं जो सीपी के क्वेश्चन में होते हैं आते हैं, जैसे पैलिंड्रोम है, मैक्स है और भी बहुत सारे सब सीक्वेंस है, सीक्वेंस इस तरीके के सारे टर्म्स को मैं भी नोट आउट कर रहा हूँ एंड उस पर जल्दी एक वीडियो आने वाली है। तो ठीक है, यहाँ पे आपको एक पैलिंड्रोम का डेफिनेशन बताया जा रहा है कि एक ऐसा स्ट्रिंग, एक ऐसा स्ट्रिंग I think आप बहुत सारे लोगों को पता भी होगा बट कोई नहीं, जो लेट सपोज मैं लिख रहा हूँ ए बी सी, तो अगर आप इसको फर्स्ट आगे से पीछे रीड करो और इस तरह पीछे से आप आगे रीड करो, दोनों केस में ये स्ट्रिंग जो है वो सेम आना चाहिए आपको। तो इस केस में आपको नहीं आएगा क्योंकि A B C not equal to होगा सी बी ए, बट हम इस स्ट्रिंग को अगर हम चेक करें ए बी ए को, तो अब देखो दोनों साइड से आप चेक करोगे तो ए बी ए आएगा, तो ये एज ए पैलिंड्रोम है, ये इस तरह ट्रीट करते हैं इसको, राइट। ठीक है, तो ये डेफिनेशन है। इसने दिया है कि <clears throat> डबल ऑफ स्ट्रिंग एस जो है वो इसको ही दोबारा लिखने के बाद बन रहा, writing each character twice exactly. तो किसी स्ट्रिंग को छोड़ना, किसी कैरेक्टर को छोड़ना नहीं है, बेसिकली आपको उसी स्ट्रिंग को फिर से एक बार लिख देनी है, बस आप चाहो जैसे चाहे वैसे अरेंज कर सकते हो। इसलिए बोला कि एक स्ट्रिंग दिया है आपके पास, उसको उसके डबल को कुछ इस तरीके से रीअरेंज करो कि वो एक पैलिंड्रोम बने। ओके, तो ये ये क्वेश्चन है आपका बेसिकली, इतना छोटा सा, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, यही है, इतना सा ही क्वेश्चन है इसमें। उसके बाद क्या करना, आउटपुट बताना आपको वो रीअरेंज्ड स्ट्रिंग एंड जो कि पैलिंड्रोम होगा एक, एंड ये प्रूव किया जाता है कि हमेशा एक आंसर जो है वो एग्जिस्ट करेगा। तो सबसे पहले इस चीज को समझते हैं, I think इसी चीज को बस समझना है कि कैसे हम प्रूफ करें कि ऑलवेज एक स्ट्रिंग जो उसका डबल को हम कुछ इस तरीके से रीअरेंज करें कि वो पैलिंड्रोम ही बनेगा। तो वो उसका पहले प्रूफ देखते हैं और वो प्रूफ में ही आपका सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो देखो, आप सॉल्यूशन नहीं खोज पा रहे हो या खोज पा रहे हो वो ठीक है, एक, एक पॉइंट है, बट इस चीज को भी कहीं पे आपको अगर ऐसा मिलता है कि इट इज प्रूवन डेट कि it is all it will always exist, तो उस चीज को जरूर से सोचो कि यार ऐसा क्यों होगा। लाइक आपने क्वेश्चन हो सकता है सॉल्व कर लिया, बट इस सोचो कि आप किसी भी वैल्यू पे या किसी भी लेंथ पे या किसी भी स्ट्रिंग पे ये चीजें ऑलवेज एग्जिस्ट कर रही है, मीन्स what, कैसे? तो उस चीजों को थोड़ा सा आपको डीपली और सोचने की जरूरत है।
ओके, मैं तो देखो ऐसा ही करता हूँ इसलिए। टेस्ट केस की बात करें तो बहुत सिंपल है, थाउजेंड एंड इसकी वैल्यू जो है वो हंड्रेड तक ही है, तो बहुत बहुत छोटे ही स्ट्रिंग है। ओके ओके, तो सबसे पहले इस पे बात करते हैं कि हमेशा क्यों होगा, किसी भी स्ट्रिंग के लिए हमेशा वो होगा। देखो पैलिंड्रोम क्या कहता है, अब इसके डेफिनेशन को रिकॉल करना थोड़ा सा, और क्योंकि क्वेश्चन ही बहुत छोटा है तो इसका जो है, ओके कोई नहीं, सबसे नीचे चलता है, हाँ ठीक है। पैलिंड्रोम का डेफिनेशन क्या कहता है कि जो चीज हम इस साइड से रीड कर रहे हैं, राइट टू लेफ्ट और लेफ्ट टू राइट, दोनों केस में क्या होगा, स्ट्रिंग सेम होगा, राइट। अब मैं बोल रहा हूँ कि एक स्ट्रिंग है अपना, ऐसे स्ट्रिंग ही है, इसको मैं कुछ इस तरीके से अरेंज करूं कि इस साइड से देखूं तो ये स्ट्रिंग दिखे और इस साइड से भी देखूं तो स्ट्रिंग ही दिखे मुझे, इस तरीके से मुझे कुछ अरेंज करना। तो जो चीज लेट सपोज ये पूरे स्ट्रिंग यहाँ पर है वो सेम चीज यहाँ पे होनी चाहिए, जो चीज यहाँ पे है वो सेम चीज यहाँ पे होनी चाहिए, राइट, ठीक है। फिर जो यहाँ पे है थर्ड पे वो इधर से थर्ड पे होनी चाहिए। और आपको क्या बोला है इसने कि इस स्ट्रिंग को डबल करना, क्वेश्चन पे बात है तो ये इसने बोला कि डबल एस डबल, तो डबल मीन्स हर एक कैरेक्टर की जो फ्रीक्वेंसी होगी हर एक रिस्पेक्टिव पोजीशन के कैरेक्टर की, जैसे ए यहाँ पे है, ए यहाँ पे, अगर ये स्ट्रिंग है तो आपका इस ए के लिए भी दो फ्रीक्वेंसी बनेगी इसको जब हम डबल करेंगे तो, राइट, और इसके लिए ए के लिए भी दो फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। तो आप इसको रीअरेंज इस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। तो ये चीज होगी। अब इसका तो आपको ये समझ में आया कि क्योंकि रिस्पेक्टिव हर एक रिस्पेक्टिव पोजीशन के कैरेक्टर के लिए दो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी तो हम अरेंज कर सकते हैं, ओके। अब इस अरेंज करने के लिए आपको अलग अलग तरीके हैं, आप चाहो तो इसको स्टोर करके, कुछ लोग ना ये भी सोच सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी को स्टोर करके इस तरीके से हम करें, ठीक है, कौन कहाँ पे है। एक सिंपल वे मैं बताता हूँ क्या है। सिंपल वे ये है कि स्ट्रिंग जो आपका दिया हुआ है, लेट सपोज जो भी है, लेट सपोज मैं अपना नाम ही लिखता हूँ पंकज, लिखा मैंने, इसको रिवर्स मैंने कर दिया तो क्या हो जाएगा, अब जे, तो यहाँ पे जे लिखो, ए लिखो, के लिखो, ए लिखो, एन लिखो, पी लिख दो, P N K A J, P N K A J. अब इस चीज को आप फर्स्ट टू लास्ट रीड करो, लास्ट टू फर्स्ट रीड करो, देखो सेम आएगा। तो पॉइंट क्या है बेसिकली, क्या है कि देखो इसके लिए ये जो था ये जैसे तैसे आप इसको चाहो तो जैसे अरेंज कर सकते हो, सबको जैसे तैसे, ठीक है। पॉइंट बस इतना ही है कि इस पॉइंट का करेक्टर इस पॉइंट के करेक्टर से सेम होगा। और चूँकि हमारे पास यही सेम स्ट्रिंग दोबारा भी है, ठीक है, तो इसके लिए एक एक जो होगा वो फिक्स है, इसके लिए भी एक फिक्सिंग है, इसके लिए भी एक फिक्स है, इसके लिए भी एक फिक्स है, तो हर एक करेक्टर के लिए एक करेक्टर जो है वो सेम फिक्स है, हमारे पास है ऑलरेडी। इसीलिए इसने बोल यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ कि हमेशा एग्जिस्ट करेगा। अब ये हंड्रेड के लेंथ पे नहीं है, किसी के लेंथ पे पॉसिबल है। यहाँ पे हंड्रेड लेंथ दिया है, देखो कंस्ट्रेंट को अब देखो, इसकी लेंथ जो है वो हंड्रेड है, ये किसी के लेंथ पे भी पॉसिबल है, राइट। ये यूनिवर्सल ट्रू है। अगर मैं बोलूँ कि एक पॉजिटिव नंबर और उसी का जस्ट निगेटिव नंबर को अगर जोड़ दूँ तो जीरो आएगा, तो ये तो ट्रू है ना, ये किसी भी नंबर के लिए सही होगा, plus two minus two, plus four minus four, right, similar kind of thing यहाँ पे भी है, ठीक है। अभी इस स्ट्रिंग एंड इसका रिवर्स हम ऐसे दोनों को कंकैटिनेट कर दिए, हमने जोड़ दिया, तो ये ऑलवेज एक पैलिंड्रोम ही बनेगा और इसका प्रूफ आप समझ चुके हो, राइट। ये होगा ऑलवेज पैलिंड्रोम बनेगा। तो करना क्या है, देखो आप और भी तरीके से कर सकते हो। मैंने सिंपली क्या किया, एस लिया, टेम्प लिया। चलो कोड दिखाता हूँ, इसमें कोड में ज़्यादा डिस्कस करने जैसा है नहीं। तो ये कोड है इस क्वेश्चन का। यहाँ पे स्ट्रिंग एस और टेम्प मैंने दो ले लिया, एस में इनपुट लिया, टेम्प में as it is same string को इनिशियलाइज किया और टेम्प को रिवर्स कर दिया, राइट। देखो तो इसके हिसाब से जस्ट ए सेकंड, ये अपना एस है, मैंने क्या किया, टेम्प को भी एस किया, ठीक है। तो अभी इसको भी टेम्प है जो पॉइंट कर रहा है, ऐसे टेम्प। अब मैंने क्या किया, टेम्प को रिवर्स कर दिया। जब रिवर्स किया टेम्प, तो जब रिवर्स टेम्प किया तब ये स्ट्रिंग ये नहीं रहा, अब ये वाले स्ट्रिंग पे टेम्प पॉइंट कर रहा होगा, मतलब टेम्प बेसिकली अब ये बन गया है, ये रिवर्स हो गया। अब मैंने क्या किया, चूँकि मुझे ये और उसके बाद ये चाहिए था, ओके, अब चाहो तो यही चीज भी कर सकते हो, टेम्प प्लस एस कर दो, सेम ही चीज आएगा। तो मैंने एस प्लस टेम्प कर दिया, कॉन्कैटिनेट कर दिया और उसके बाद प्रिंट कर दिया बेसिकली। ये एस प्लस टेम्प किया और सी आउट एस कर दिया। आप चाहो तो देखो, चलो ये ये थोड़ा सा मैं एक्स्ट्रा बताता हूँ। जैसे देखो आप टेम्प जो किया, P A N K A J, P A N K J, अगर आपने temp plus equal to means temp में इसको कॉन्कैटिनेट किया, ऐड किया है, तो ये भी चीज आपको एक पैलिंड्रोम ही देगी, सेम ही चीज है, ये एक इसके बराबर है। तो आप इस पार्ट को इधर लिख दो, इस पार्ट को इधर लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों सेम हमेशा होगा और दोनों ही केस में दोनों पैलिंड्रोम ही है, राइट। तो आपका आंसर में फर्क नहीं पड़ेगा, दोनों केस में आपका एक्सेप्टेड होगा, ओके, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन को आई थिंक कंस्ट्रक्टिव एल्गोरिदम का, हाँ कंस्ट्रक्टिव एल्गोरिदम की आपको टैग मिलेगी यहाँ पे पक्का है।
ओके, तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको इस कुछ इस तरीके से सोचने की ज़रूरत पड़ती है और ज़्यादा इस इस तरह क्वेश्चन होता नहीं। वैसे ही एक इस तरह के क्वेश्चन थोड़े से आपको परेशान, सब मुझे तो परेशान करते हैं यार। जब भी कंस्ट्रक्टिव एल्गोरिदम की अगर आपको बी या सी में क्वेश्चन आए तो यार वो परेशान करता है काफ़ी। सिंपली कि अगर आपको डीपी का क्वेश्चन आ गया, ग्राफ का क्वेश्चन है, वो सब स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको, मुझे जहाँ तक लगता है कि मुझे इंप्लीमेंटेशन में यार मैं तो कर लेता हूँ, लॉजिक वॉजिक बन जाती है। बट प्रॉब्लम कंस्ट्रक्टिव एल्गोरिदम के इस तरह के क्वेश्चन में हमेशा होता है, काफ़ी टाइम लग जाता है उसको सोचने में एंड उसको जो भी आप करना है तब थोड़ा सा समय लगता है, बट कोई नहीं, ये चीज़ें प्रैक्टिस से आपको क्लियर हो जाती है, ठीक है। ओके, तो इस क्वेश्चन में इतना ही था एंड आई होप आपको क्लियर हो गया होगा आपका डाउट। क्वेश्चन का लिंक, कोड का लिंक एज इट इज़ आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टॉपमेट की लिंक भी मिल जाएगी, जहाँ पे आप स्लॉट बुक करके आप मेरे से इंटरेक्ट कर सकते हो। एंड आप देख सकते हो काफ़ी लोग यहाँ पर जो है वो इंटरेक्ट कर चुके हैं ऑलरेडी। तो यहाँ पे कुछ सर्विसेज मैं प्रोवाइड करता हूँ जिसके ज़रिए आप मेरे से इंटरेक्ट कर सकते हो। एंड बेसिकली ये सर्विसेज जो है वो पेड है एंड इसकी जो कॉस्ट मैंने रखी है वो काफ़ी कम रखी है यार। ये सोच के रखिए कि कॉलेज स्टूडेंट आप लोग हो गए एंड आपको इसमें ज़्यादा परेशानी होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इसलिए मैंने लाइक कॉस्ट को मिनिमम से मिनिमम रखने की कोशिश की है। आई होप ये आपके लिए यूजफुल होगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाकर देख लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, चलो बाय बाय।